श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे इन छह राशियों के बारे में। इन छह राशियों को होगा बहुत ही बड़ा लाभ। 29 जुलाई 2024 एक दिन की सटीक भविष्यवाणी। बार है सोमवार एवं महा उपाय। बहुत बड़ा महायोग बना है, साक्षात महाशिव शक्ति योग। इस योग में आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। आपकी जो भी कष्ट है, परेशानी है, सब दूर होगी, आपके रास्ते खुलेंगे। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें और विशेष लाभ उठाइए। तो सर्वप्रथम बात करते हैं कौन कौन सी राशि है। तो मेष, वृश्चिक, वृषभ, तुला, धनु, मीन, ठीक है, छह राशि है। तो मेष और वृश्चिक राशि के स्वामी एक ही है, कौन है? मंगल ग्रह। मंगल ग्रह को सेनापति का पद प्राप्त है नौ ग्रहों में, ठीक है। तो मंगल ग्रह क्या है? सेनापति। तो सेनापति कैसे है? शक्तिशाली, पराक्रमी, निडर। तो वैसे ही वृश्चिक राशि वाले और मेष राशि वाले कैसे होते हैं? शक्तिशाली। तो आप अगर शक्तिशाली हो, पराक्रमी हो, निडर हो, तो हर क्षेत्र में आपको लाभ प्राप्त होगा। अगर आप मेहनत करते हो तो आपको व्यापार में लाभ होगा, नौकरी में विशेष लाभ होगा आपको। तो आपने हमेशा क्या करना है? मंगल ग्रह का उपाय करना है। मंगल ग्रह को अपनी जन्म कुंडली में, अपने जीवन में मजबूत करना है। बहुत से लोग बोलते हैं कि पंडित जी हमारी जन्म कुंडली नहीं है तो हम कौन सा उपाय करें। अगर नाम के अनुसार आपकी मेष राशि आ रही है या वृश्चिक राशि आ रही है तो आपने और उपाय भी करने हैं, परंतु विशेष रूप से मंगलवार के दिन आपने श्री सीताराम जी का जाप करना है, हनुमान चालीसा का पाठ करना है, मंगल ग्रह को मजबूत करना है, ठीक है। तो मंगल ग्रह अगर आपके जीवन में, आपकी जन्म कुंडली में मजबूत है तो आपको अनेक प्रकार के लाभ प्राप्त होगा। अगर आप पराक्रमी हो, निडर हो, साहसी हो, तो आपको हर क्षेत्र में उन्नति की प्राप्ति होगी, ठीक है। आपकी सरकारी नौकरी लगेगी। भूमि के कारक है तो आपको भूमि का भी लाभ प्राप्त होगा, ठीक है। तो जब भूमि खरीदोगे तो भवन भी जरूर बनाओगे उसमें, ठीक है। तो आपने विशेष ध्यान देना है। वहीं बात करेंगे वृषभ राशि और तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह है। तो शुक्र ग्रह को बहुत ही शुभ ग्रह माना जाता है। शुक्र ग्रह को गुरु का पद प्राप्त है, जिस कारण हर मनोकामना पूर्ण करते हैं शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह फेमस ग्रह माने जाते हैं, यानी कि मनुष्य को फेमस करते हैं, चाहे व्यापार में, चाहे नौकरी में, चाहे किसी चीज़ में भी। और विशेष रूप से वाहन, भवन, धन के कारक माने जाते हैं शुक्र ग्रह। तो आपने हमेशा क्या करना है? शुक्रवार के दिन उपाय करना है। शुक्र ग्रह को अपनी जन्म जन्म कुंडली में, अपने जीवन में मजबूत करना है। तो शुक्रवार के दिन आपने क्या करना है? शुक्र ग्रह का दान करना है। गौ माता को जरूर रोटी या मिश्री या गुड़ खिलाइए, ठीक है। अगर आप शादीशुदा हो तो आपने पति का आदर सम्मान करना है, पुरुष हो तो आपने पत्नी का आदर सम्मान करना है, क्योंकि पति पत्नी भगवान नारायण और लक्ष्मी का स्वरूप माने गए, ठीक है। तो ज़रूर आपने उपाय करना है, आपके घर में सुख शांति धन आएगा। सबका आपने आदर सम्मान करना है, ठीक है। वह बात करेंगे धनु और मीन राशि के स्वामी कौन है? देवगुरु बृहस्पति। तो बृहस्पति ग्रह को गुरु का पद प्राप्त है और तीनों लोकों में गुरु माने जाते हैं, जैसे कि देवताओं के भी गुरु है, ऋषियों के भी गुरु है और मनुष्यों के भी गुरु है। अगर आपकी जन्म कुंडली में गुरु बृहस्पति मजबूत है तो हर क्षेत्र में आपकी रक्षा करेंगे, आपको सद्बुद्धि ज्ञान प्रकाश देंगे गुरु बृहस्पति, आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे गुरु बृहस्पति, ठीक है। तो आपने जरूर उपाय करना है। अगर आपकी धनु राशि है तब भी आपने मंगल ग्रह को मजबूत करना है। वैसे अगर मेष राशि आपकी तो आपने गुरु बृहस्पति को भी मजबूत करना है, क्योंकि नौ ग्रह है हमारे, ठीक है। तो नौ ग्रह मजबूत होने जाए जन्म कुंडली में। तो वहीं बात करेंगे हम मंगल ग्रह कहाँ बैठे हैं? शुक्र के घर में, वृषभ राशि में, ठीक है, बृहस्पति के साथ। गुरु बृहस्पति मंगल एक साथ बैठे हैं तो जरूर आपको लाभ देंगे, ठीक है। तो मंगल ग्रह यानी कि मेष राशि और वृश्चिक राशि वालों को मंगल ग्रह अच्छे लाभ देंगे। और गुरु बृहस्पति कहाँ बैठे? वृषभ राशि में, तो धनु और मीन राशि वालों को भी अच्छा लाभ प्राप्त होगा। वहीं बात करेंगे वृषभ राशि और तुला राशि के स्वामी कौन है? शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह कहाँ बैठे? कर्क राशि में, चंद्रमा के घर में बैठे हैं सूर्य देवता के साथ। तो कर्क राशि में शुक्र ग्रह बहुत अच्छे लाभ देंगे आपको, वाहन धन की प्राप्ति होगी आपको, विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया है कि आपके राशि स्वामी कौन है? मेष वृश्चिक राशि के मंगल, वृषभ और तुला के शुक्र, धनु मीन के बृहस्पति। तो आपने विशेष उनका उपाय करना है और आपने विशेष लाभ उठाना है, क्योंकि उनतीस जुलाई को आपको आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त हो गया, क्योंकि सोमवार का दिन है, सावन का महीना है, बहुत ही अच्छा महीना है और नवमी तिथि है, विशेष रूप से क्या है? नवमी तिथि। तो सोमवार यानी भगवान शिव का दिन माना जाता है, सावन में भगवान शिव का माना जाता है और तिथि नौ तिथि यानी कि शिव शक्ति। तो इस दिन कौन है? शिव शक्ति अपने भक्तों को सुख पहुंचाते हैं, उनके कष्ट को दूर करते हैं, उनकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। नवमी तिथि क्या है? माँ भगवती गौरी का दिन है, माँ भगवती गौरी का दिन है। कब? नवमी तिथि, ठीक है। तो नवमी तिथि बहुत अच्छा योग बना है, सोमवार, सावन और नवमी तिथि। तो इसलिए आपने विशेष उपाय करना है, सोमवार के दिन जरूर जाना है मंदिर में। तो आपने सूर्योदय से पहले उठना है, सूर्योदय के बाद स्नान आदि करना है, घर में साफ सफाई करना है, सूर्य भगवान को जल चढ़ाना है, घर में जो माता पिता बड़े बुजुर्ग है सबका आशीर्वाद प्राप्त करना है, घर में पाठ पूजन करें, उस तत्पश्चात आप मंदिर जाए। तो मंदिर में पता है कि आपको क्या क्या ले जाना पड़ता है, दूध दही घी से इत्यादि ले जाना, गंगा जल घर का जल हो गया है ना।
तो ये फूल, बेलपत्री इत्यादि आप ले जाइए, मंदिर में घंटी बजाइए। मंदिर में घंटी बजाकर आपने सबसे प्रथम क्या करना, साफ सफाई करें। बहुत से लोग ऐसे जल चढ़ा देते हैं, तभी उनको लाभ प्राप्त नहीं होता है। तो भगवान के घर में पहले साफ सफाई करें। साफ सफाई करने के बाद हाथ मुँह धो के शिवलिंग के सामने आसन लगाकर भगवान शिव शक्ति के सामने बैठकर धूप दीप प्रज्वलित करें। और घर का जल हो गया, गंगा जल हो गया, दूध दही घी से अगर भीड़ भाड़ है तो एक साथ भी आप चढ़ा सकते हो, ठीक है। वहीं बैठकर ओम नमः शिवाय का जाप करें, शिव शक्ति का जाप करें, आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। और आपने विशेष उपाय करना है, अगर माँ भगवती के सामने मंदिर है तो ठीक है, नहीं तो शिवलिंग के सामने ही आपने क्या करना है, माता गौरी को चुन्नी चढ़ानी है, नारियल, ठीक है। तो जटा नारियल सिरपल बोलते हैं जिसे, जिसमें पानी होता है। तो आप सिरपल चढ़ाओगे तो आपकी जन्म कुंडली में अगर शनि महाराज जी या राहु महाराज जी या केतु महाराज जी कष्ट दे रहे, उनकी महादशा चल रही या उन कमज़ोर हो रखे, तब आपको कष्ट प्राप्त हो रहा है, तो उनके कष्ट दूर होंगे, ठीक है। आपके रास्ते खुलेंगे नारियल को चढ़ाकर। सिंदूर चढ़ाने से आपकी आयु लंबी होगी, आपकी पति की आयु लंबी होगी, आपके घर में सुख शांति आएगा, आपके घर में धन आएगा। तो सिंदूर का बहुत महत्व है हिंदू धर्म में। जो हमारे हिंदू धर्म में है तो सभी महिलाएं शादी के बाद सिंदूर लगाती है, ठीक है, माँ अपनी मांग भरती है। तो सिंदूर का बहुत महत्व है देवी देवताओं। तो आपने क्या करना है, सिंदूर चढ़ाना है। सिंदूर वहाँ पे डब्बा ले जाना, वहीं चढ़ा के आ जाना, ठीक है। मंदिर में आपने चुन्नी चढ़ानी है माता को। तो अगर मंदिर है ठीक है, मन, मा, माता के सामने चढ़ाइए, अगर मंदिर नहीं तो शिवलिंग के सामने रख सकते हो आप, ठीक है। तो ऐसा करने से आपके सारे रास्ते खुलेंगे, आपकी हर मनोकामना जरूर पूरी होगी सौ प्रतिशत। यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें।